सो, कैसे हो दोस्तों, I hope सब बढ़िया हो गए। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Xiaomi HyperOS 2.0। हाँ, ये चीज़ यहाँ पे रियल है कि Xiaomi HyperOS 2.0 आने वाला है। अब इसमें से काफ़ी सारी यहाँ पे लीक्स निकल के आ चुकी हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे देखोगे, ये बोल सकते हो काफ़ी सारी चेंज लोग यहाँ पे आ चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे की लाइट फीचर्स आ चुके हैं Xiaomi HyperOS 2.0 के, जो कि आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि आप लोग यहाँ पे इस पिक्चर को रिकॉग्नाइज भी कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सर्कुलर हो चुकी है। एंड आप लोगों को पता भी चल चुका होगा कि Xiaomi HyperOS 2.0 में क्या न्यू फीचर्स आने वाले हैं। इनफैक्ट इससे रिलेटेड मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो भी बनाई थी, जो कि आप लोग जाके इस तरीके से चेकआउट करोगे। यहाँ पे यूट्यूब सर्च करोगे, यूट्यूब सर्च करने के बाद यहाँ पे डायरेक्टली अगर आप लोग मेरा नाम सर्च करते हो कुछ इस तरीके से, आपको यहाँ पे चैनल पे जाना है एंड कुछ हाईलाइट या बोल सकते हो कुछ की फीचर्स है जो कि आपको Xiaomi HyperOS 2.0 के अंदर देखने को मिल जाएंगे। फोर डे यहाँ पे अगो वीडियो डाला था मैंने, जो कि आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। Xiaomi HyperOS 2.0 upcoming features like advance texture gallery AI, hand gesture control and और काफी सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो जाके जरूर से वो वाली वीडियो चेकआउट करना है फीचर्स के लिए। एंड HyperOS 2.0 भी कुछ यहाँ पे यूनिक होने वाला है, Xiaomi ऐसा कुछ यहाँ पे डिटेल में बता रहा है। एंड अभी जो बीटा टेस्टिंग है उसकी यहाँ पे स्टार्ट भी हो चुकी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम यहाँ पे स्टार्ट करें तो यहाँ पे देखो Xiaomi HyperOS के कुछ यहाँ पे बोल सकते हो कुछ चेंज लोग के आपके सामने इमेज आए, जो कि आपको देखने को मिल जाएंगे। अब अगर मैं इसको ट्रांसलेट करूं, यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से हम इसको ट्रांसलेट कर लेते हैं परफेक्टली, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे ट्रांसलेट में लिखा हुआ है कि Xiaomi recommended 2.0 internal testing। अब 2.0 यानी कि Xiaomi HyperOS 2.0 की इंटरनल टेस्टिंग स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें कि यहाँ पे कुछ 500 या सॉरी 5 के यूजर्स यहाँ पे अराउंड यहाँ पे कलेक्ट करेंगे। बट देखो आप लोग आंख बंद करके अप्लाई मत करना, क्योंकि देखो चाइना के लिए अलग टेस्टिंग होती है, ग्लोबल के लिए अलग टेस्टिंग होती है। एंड मोस्टली जो ग्लोबल यूजर्स होते हैं उनको तो बस नाम के लिए सिलेक्ट किया जाता है, कोई फीचर्स नहीं दिए जाते। MIUI में भी होता था एंड अब ऐसा Xiaomi HyperOS में भी होता है। तो कुछ भी यहाँ पे रिकमेंडेड मत करना। अगर आप लोग बीटा टेस्टिंग के लिए अप्लाई भी कर लेते हो ना, तो ये देख सकते हो आपका डाटा वाटा कलेक्ट करने की चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि बीटा टेस्टिंग में बस यही रिस्क रिस्क रहता है कि अगर आप लोग बीटा टेस्टिंग फॉर्म फिल कर रहे हो तो Xiaomi आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो विन डायरेक्टली आपसे बिना पूछे कलेक्ट कर सकता है, क्योंकि आपने वो फॉर्म फिल किया है और उसमें ऐसी सारी परमिशन ही होती हैं। तो अगर आप लोगों को ट्राई करना है तो यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। बट यहाँ पे देखो चाइना के लिखा हुआ है एंड ये चाइनीज लैंग्वेज में आपको देखने को मिल जाता है। एंड यहीं पे सेकंड इमेज आती है कुछ की लाइट फीचर्स की, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। सेम अगर हम इसको भी ट्रांसलेट करें की लाइट फीचर्स के लिए, तो हमें देखो Xiaomi suggestion 2.0 अब इंटरनल बीटा रिक्वायरमेंट देखने को मिल जाता है। Xiaomi HyperOS 2.0 फोकस होगा AI features के लिए, ये चीज यहाँ पे कंप्लीटली आपको भी पता होगा। एंड जब मैंने फीचर्स वाली वीडियो बनाई थी उसमें भी बताया था कि Xiaomi जो है AI वाले फीचर्स पे ज्यादा फोकस करेगा इस टाइम, जो कि आप लोग यहाँ पे देखोगे कुछ इस तरीके से AI वाले फीचर देखने को मिलेंगे। रिमेंबर डे, सबवे राइड, यहाँ पे मेडिकेशन रिमाइंडर, एजेंडा एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से कम्युनिटी एडवाइस या कम्युनिटी एडवाइस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो वही सजेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। सेम लाइक कोई एक नोटिफिकेशन कैलेंडर AI के साथ कॉम्बिनेशन करके एक कुछ इस तरीके का यहाँ पे 2.0 सजेशन Xiaomi इसको नाम दे रहा है एंड मे बी ये जल्दी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाए, तो कुछ तरीके से देखने को मिल जाएगा। एंड देखो रजिस्ट्रेशन टाइमिंग अभी 6 मई से 10 मई के बीच में है, तो आप लोग चाहो तो यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो टेस्टिंग स्टार्ट हो जाएगी, यानी कुछ यूजर्स को अपडेट मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, वो आपको देखने को मिल जाएंगे 7 मई टू 31 मई के अंडर। बट यहाँ पे सैडली ये है कि अगर आप लोग अप्लाई भी कर लेते हो ना ग्लोबल यूजर्स हो जाने के बाद, या इंडिया या बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान या अदर कंट्री से अप्लाई कर लेते हो, तो आपको कोई भी फीचर देखने को नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आपके डिवाइस में चाइना रोम नहीं है एंड ये फीचर सिर्फ चाइना रोम के लिए रिलीज़ किए जाएंगे। एंड यहाँ पे कुछ ये की लाइट फीचर्स हैं जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर हम इसको भी ट्रांसलेट करके देखें तो यहाँ पे आपको गूगल लेंस पर मैं इसको ट्रांसलेट कर लेता हूँ, जिसमें कि काफ़ी सारे और भी चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे देखोगे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको देखने को मिल जाएगा ऑल सिनेरियो इंटेलिजेंस सर्विस, कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। एंड वो ही आप लोगों को पता होगा कि Xiaomi के काफ़ी सारे ऐप या काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें आती हैं जो कि होम अप्लायंसेस में आती है, लाइक स्मार्ट बल्ब, स्मार्ट काफ़ी सारी चीज़ें निकालता है Xiaomi इन सब चीज़ों के लिए। तो उन्हीं को कलेक्ट या एक साथ कंबाइन करने के लिए Xiaomi यहाँ पे इंटेलिजेंट सर्विस को लॉन्च करेगा। बट देखो ये चीज़ चाइना में ऑलरेडी है, जिसको आप लोग इंटरकनेक्टिविटी के नाम से भी जानते होंगे। एंड ये चीज़ HyperOS 1.0 में भी लॉन्च की गई थी, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। बट उसी को यहाँ पे फास्ट कर दिया जाएगा, लाइक यहाँ पे bus to communicate time, subway time, जो कि अभी सबवे वाला ऑप्शन हमने पीछे देखा था। एंड यहाँ पे देख सकते हो अराइव टू कंपनी, तो वही सारी चीज़ शेड्यूल एंड ये सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। यानी कि सारी चीज़ आप लोग अपने होम डिवाइस से कनेक्ट कर पाओगे। बट देखो इतना एक्साइटेड मत होना, कोई भी इतनी हाइप नहीं है इस चीज़ के लिए, एंड ना ही आप लोग बनाओ, क्योंकि देखो ये चीज़ चाइना के लिए बस हमारा मेरा काम है पर्सनली इन्फॉर्मेशन देना कि चाइना में क्या हो रहा है। एंड इन फ्यूचर एक प्रिडिक्शन होती है ग्लोबल में आएगा या नहीं, ये चीज़ भी कंफर्म नहीं होती है। बट चाइना का यूआई किस तरीके से एडवांस होता जा रहा है इन सब मामलों में एंड ग्लोबल का यूआई कितना पीछे रह चुका है, वो सारी चीज़ एक्सप्लेन हमारा करना या मेरा करना काम है, एंड आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना वो मेरा काम है। अब देखो कंपेरिजन मैं यहाँ पे नहीं कर रहा, बस ये बता रहा हूँ कि चाइना थोड़ा एडवांस हो चुका है इन सारी फीचर्स को लेके एंड 100% ये फीचर चाइना में ही आएंगे। मे बी ग्लोबल में कोई चांस हो जब ये यहाँ पे ग्लोबल में आए एंड कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये कुछ इमेज है जो कि आपको देखने को मिल जाएगी। अब इसको भी अगर हम ट्रांसलेट करें तो सेम आपको एवोल्ट यहाँ पे नजर आ रहा होगा। अगर इसको हम मैं ट्रांसलेट करते हैं, एक सेकंड यहाँ पे हम इसको ट्रांसलेट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा Xiaomi suggestion 2.0। एंड आप लोग अगर नोटिस करोगे तो Xiaomi जो है सजेशन के ऊपर 2.0 में कुछ ज़्यादा ऑप्शन देने वाला है जो कि आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड काफ़ी सारे डिवाइसों के लिए यहाँ पे जो चाइना में डिवाइस है, एक सेकंड यहाँ पे सेट टू वॉलपेपर क्यों हो रहा है, यहाँ पे चाइना में काफ़ी सारे डिवाइस है जिनके लिए Xiaomi HyperOS यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एंड कुछ ऐसे डिवाइस है जो कि ग्लोबल में भी रोल आउट किए गए थे, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो Xiaomi 14, Xiaomi 14 series, Xiaomi 13 series and Mix Fold and Xiaomi Ultra 13 and 12 series, यानी Xiaomi series जो है उनमें सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। मे बी ग्लोबल में भी जल्दी से आ जाएं तो कुछ तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। अब 2.0 के लेकर कुछ ज़्यादा हाइप मत होना है, क्योंकि अगर आप लोग इन पिक्चर्स में नोटिस भी करते हो तो आपको वही फीचर्स हैं, एक लाइक रिकमेंडेशन होता है ना, वही चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। बस वही सारे आपको सजेशन या रिकमेंडेशन बोल सकते हो वो HyperOS 2.0 का की फीचर देखने को मिल जाता है। एट दिस टाइम अभी हमको भी इतना डिटेल नहीं पता है कि हम इतनी सारी चीज़ इसमें बता सकें, तो आप लोग यहाँ पे वेट करना किस तरीके से आपको ये सारी चीज़ देखने को मिल जाएंगी एंड किस तरीके से ये सारी चीज़ अपग्रेड हो पाती हैं। तो स्टिल वेट करना। एंड अगर आप लोग चेकआउट करना चाहते हो कि HyperOS 2.0 में कौन से इंटरेस्टिंग फीचर होने वाले हैं, तो उसके लिए आप लोग मेरी वीडियो जाके चेकआउट कर सकते हो। मैंने वीडियो बना रखी है एंड काफ़ी ऑसम फीचर है, जरूर से चेकआउट करना। एंड यहाँ पे यूज़ करना चाहते हो Xiaomi theme customization के लिए तो आप लोग अदर वीडियो चेकआउट कर सकते हो। एंड यहाँ पे कंट्रोल सेंटर में ट्रांसपेरेंसी मोड इनेबल करना है बजट डिवाइस में तो उसके लिए भी अवेलेबल है वीडियो। एंड रिमूव करना चाहते हो कोई भी ऐड ना आए आपके डिवाइस में तो उसके लिए भी वीडियो अवेलेबल है, तो चेकआउट करना चैनल को। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो जैसे वीडियो पर लाइक कर सकते हो, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हम मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।